गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आज है 30 जुलाई और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक नई जॉब इन्फॉर्मेशन। दोस्तों ये जो जॉब इन्फॉर्मेशन है ये आपको zeta live चैनल पर मैं दे रहा हूँ और इसी चैनल पर इसी तरह से आपको जो भी कोई जॉब निकलती है उसकी सबसे पहले अपडेट दी जाती है। तो दोस्तों रोज़ अपडेट पाने के लिए zeta live चैनल को like share subscribe करें। तो देखते हैं जो आज जो जॉब आई है निकल कर, ये आई है ongc में। तो सबसे पहले अपन गूगल में सर्च करते हैं ongc। ongc होता है यहाँ पर oil and natural gas corporation. तो ongc का आप जैसे यहाँ पर देख रहे होंगे, ये वेबसाइट आपको दिखाई दे रही है O N G C India dot com. इस वेबसाइट को आप यहाँ से खोलेंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर इस चैनल पर जो भी इंफॉर्मेशन दी जाती है वो आपको एकदम ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन दी जाती है, यानी कि निकलने वाली और इस तरह की जॉब की इंफॉर्मेशन नहीं। जब यहाँ पर जॉब निकल जाती है उसके बाद में ही आपको उसकी इंफॉर्मेशन डिलीवर की जाती है। तो देखिए अपन देखते हैं यहाँ पर ongc की जो ओरिजिनल अपन ने जैसे वेबसाइट खोली तो आपको यहाँ पे देखिए इस कोने में दिखाई दे रहा है कैरियर। तो आप जैसे ही कैरियर के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ से दिख रहा है रिक्रूटमेंट नोटिस, यानी कि इसके अंदर जो भी नई जॉब निकलती है उसका नोटिस यहाँ से अपने को दिखाई देता है। तो इसके ऊपर अपन क्लिक करते हैं। तो आप जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यानी कि अब तक के जितने भी जॉब के नोटिफिकेशन निकले हुए हैं वो ईयर वाइज यहाँ पर इन्होंने शॉर्ट लिस्ट कर रखे हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे 2020 का जो नोटिफिकेशन आपको दिखाई दे रहा है, ये जो जॉब का नोटिफिकेशन था ये 28 जुलाई 2020 को वेबसाइट के ऊपर अपडेट किया गया था। यहाँ से आप देख रहे होंगे advertisement for engagement of apprenticeship in ONGC 2020-21। तो आप इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके पास में पीडीएफ फाइल ओपन हो जाएगी। इस पीडीएफ फाइल में आपको जो भी डिटेल दी गई है उस कंप्लीट डिटेल को मैं यहाँ पर डिस्क्राइब करूंगा, यानी कि आप उससे संबंधित सभी चीजें आपके माइंड में क्लियर हो जाएंगी जॉब से संबंधित कि क्या क्वालिफिकेशन है, कौन इसको फिल कर सकता है। क्लियर है? तो अपन सबसे पहले देखते हैं इस पीडीएफ को। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखा हुआ है oil and natural gas corporation limited. ये यहाँ का जॉब का नोटिफिकेशन नंबर है। जो जॉब के नोटिफिकेशन नंबर की जो डेट है वो है 29 जुलाई 2020। और जो लास्ट डेट यहाँ पर दी गई है इस जॉब से रिगार्डिंग, जो लास्ट डेट यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर जो लास्ट डेट है वो है 17/8/2020, यानी कि जो एप्लीकेशन फिल करने की लास्ट डेट आपको यहाँ से क्लियर हो जानी चाहिए 17/8/2020 है। इसके बाद हम देखते हैं कि ये जो यहाँ पर ये जो एप्लीकेशन फॉर्म निकले हुए हैं ये जॉब के लिए नहीं है फ्रेंड्स। जॉब में और अप्रेंटिसशिप में क्या होता है, डिफरेंस होता है। तो शायद जो लोग इसको फिल कर रहे हैं वो इसको जानते होंगे, और अगर फिर भी किसी को कंफ्यूजन है कि जॉब और अप्रेंटिसशिप में क्या डिफरेंस होता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं इसके ऊपर भी एक डिटेल से वीडियो बना दूंगा कि जॉब में और अप्रेंटिसशिप में क्या डिफरेंस होता है। तो यहाँ पर जो ये पोस्ट निकाली गई है ये अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 यानी कि अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 है, उसके अंडर में ये पोस्टें निकाली गई है। तो आगे देखते हैं इसमें क्या है।
देखिए यहाँ पर सबसे पहले अपन बात करते हैं नंबर ऑफ सीट्स और किस किस ट्रेड की और किस किस वर्क सेंटर के लिए यहाँ पर जॉब निकाली गई है, क्योंकि फ्रेंड्स आपको ध्यान हो ongc है पूरे इंडिया में क्या करता है, वर्क करता है, पूरे इंडिया में नेचुरल गैस वगैरह निकालने में वर्क करता है ये जो कंपनी है, और ये एक पीएसयू कंपनी है। क्लियर है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग की एक कंपनी है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे देहरादून, देहरादून में इन इन पोस्टों के लिए जॉब निकली हुई है फ्रेंड्स। अगर आप अपने रिलेटेड टू ट्रेड यहाँ से देख सकते हैं, अकाउंट्स की यहाँ पर 20 पोस्टें हैं। अब अकाउंट्स के लिए क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है वो नीचे एक टेबल में दी हुई है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं देहरादून में इन इन पोस्टों के लिए इतनी इतनी सीटें यहाँ पर निकली हुई हैं, और जो देहरादून अपने पास में सेंटर है उसके लिए टोटल एक सौ बीस, एक सौ अस्सी पोस्टें यहाँ पर निकाली गई हैं। तो फ्रेंड्स मैं इसको स्क्रॉल करता जाता हूँ, इसमें आप पढ़ सकते हैं अपने रिलेटेड कौन सी जॉब है और आपको कहाँ से फिल करना है। ये भी देखेंगे कि आप कितने फॉर्म फिल करते कर सकते हो, यानी कि सारी डिटेल इसमें दी हुई है। इसके बाद में यहाँ पर दी हुई है दिल्ली के ongc के बारे में, दिल्ली के ongc में इनकी पोस्टें हैं और टोटल जो 24 पोस्टें हैं। उसके बाद में जोधपुर की आप देख सकते हो, जोधपुर में जो टोटल यहाँ पर पोस्टें हैं वो 24 पोस्टें हैं, और जो टोटल जो नॉर्दर्न रीजन हुआ, इंडिया का जो नॉर्दर्न रीजन है, इसकी 228 पोस्टें हैं, यानी कि 228 पोस्टें हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आया कि मुंबई सेक्टर की पोस्टें बता रहा है, यानी कि मुंबई रीजन की पोस्टें आप लोग देखोगे मुंबई की यहाँ पर, और ये है 478 पोस्ट। फ्रेंड्स इस जो ये यहाँ पर आपको पीडीएफ दिखाई दे रही है, इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए या तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं, जिसका मैंने वीडियो के शुरू में ही आपको बताया कि आप किस तरह से ओपन कर सकते हैं, या फिर इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया होगा, उस लिंक पर आप क्लिक करके डायरेक्ट इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और जब भी आप किसी भी जॉब से रिलेटेड इंफॉर्मेशन पढ़ें तो आप फ्रेंड्स या तो ऑथेंटिक किसी चैनल से पढ़ें या फिर किसी उसी जो ऑथेंटिक वेबसाइट है जिस भी रिलेटेड डिपार्टमेंट की जॉब निकली है आप उसी से उस डिटेल को पढ़ें। आप इधर उधर दूसरी वेबसाइट या किसी ब्लॉग से नहीं पढ़े, क्योंकि वो ठीक नहीं होते हैं, अपने हिसाब से कोई कुछ भी ब्लॉग में लिख देता है। तो आप यहाँ पर ये जो देख रहे हैं ये ऑथेंटिक आपको मैंने बताया कि मैंने ongc की वेबसाइट से ही डाउनलोड की है। नेक्स्ट अपने देख रहे हैं गोवा, तो गोवा में आपके इन इन पोस्टों के लिए टोटल 16 पोस्टें निकली हैं। इसके बाद मैं इसको स्क्रॉल करता जाता हूं फ्रेंड्स, ये हजारा की पोस्टें हैं, देखिए हजारा जो सिटी है वहां की टोटल 162 पोस्टें हैं। ये उरना की पोस्टें, यहाँ पर टोटल 108 पोस्टें हैं, और जो मुंबई रीजन है उसकी 764 पोस्ट है। इसके बाद में बात करते हैं वेस्टर्न की, जो वेस्टर्न रीजन की ये पोस्टें हैं। वेस्टर्न में यहाँ पर चांबे की पोस्टें 132, उसके बाद में वडोदरा जो गुजरात में है, यहाँ पर टोटल पोस्टें 168। पोस्टों का डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दिया हुआ है किस ट्रेड की कितनी पोस्टें हैं। अहमदाबाद आ गया, मेहसाणा आ गया। इसके बाद में ये ईस्टर्न रीजन की पोस्टें हैं, ईस्टर्न में जोराहट में 156 पोस्टें हैं। तो मैं इसको स्क्रॉल कर रहा हूं। उसके बाद में ये सिलचर की पोस्टें हैं।
अब यहाँ पर साउदर्न रीजन की आ गई हैं पोस्टें। साउदर्न में चेन्नई की देखेंगे आप 72 पोस्ट यानी कि बहत्तर पोस्टें हैं। राजमुंद्री की पोस्टें देख सकते हो आप, टोटल यहाँ पर 308 हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स ये यहाँ पर आप टोटल पोस्टें अपने यहाँ पर देख ली। अब इसके बाद में देखते हैं यहाँ पर क्या इंफॉर्मेशन दी हुई है। यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी है सबसे पहले जो एप्लीकेशन फॉर्म आपके ओपन होंगे वो एप्लीकेशन फॉर्म आपके उनतीस सात को दिन के 11 बजे से शुरू होने वाले हैं और ये जो चलेंगे ये फ्रेंड्स सत्रह आठ को शाम के छह बजे तक फॉर्म चलने वाले हैं। आप फॉर्म फिल करने से पहले अपनी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक कर लें जो यहाँ पर टेबल नंबर एट में दिया हुआ है, यानी कि आप किस ट्रेड से फिल कर रहे हैं, आप उस ट्रेड के लिए एलिजिबल हैं कि नहीं है। इसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर दी हुई है एज क्राइटेरिया। मैं अगर एज क्राइटेरिया की यहाँ पर बात करूँ तो आप यहाँ पर एज क्राइटेरिया क्लियरली देख पा रहे होंगे। यहाँ पर मिनिमम एज कितनी है, 18 ईयर, और मैक्सिमम एज कितनी है, 24। अब यहाँ पर आप कट ऑफ डेट देखेंगे कि यानी कि किस डेट को ये लोग आपकी 18 ईयर और 24 ईयर कैलकुलेट करने वाले हैं, तो वो लास्ट डेट को कैलकुलेट करने वाले हैं, यानी कि आप अपनी डेट ऑफ बर्थ 18/8/2020 के अकॉर्डिंग निकाल सकते हैं कि आपने 18 वर्ष पूरे किए हैं कि नहीं किए हैं। अगर आपने 18 वर्ष पूरे नहीं किए फ्रेंड्स तो आप इस फॉर्म को फिल नहीं कर सकते। और जो लास्ट डेट है वो मैक्सिमम यहाँ पर 24 आनी चाहिए आपकी। अब यहाँ पर इन्होंने खुद ने भी यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ के जो एक रेंज है वो यहाँ पर बता दी है कि आपका इसके और इसके बीच में बर्थ होना चाहिए आपका। दूसरी बात यहाँ पर दी हुई है एज में जो कंसेशन मिलता है आपको, यानी कि एसटी और एससी को 5 ईयर का यहाँ पर कंसेशन मिलने वाला है और जो ओबीसी है उसको 3 ईयर का यहाँ पर कंसेशन मिलने वाला है। इसके बाद में जो पीएच कैंडिडेट्स हैं उनको 10 ईयर का मिलने वाला है। अब यहाँ पर देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है आपके लिए, आप अपनी जो क्वालिफिकेशन है उसका क्राइटेरिया यहाँ से चेक कर सकते हैं। अगर अकाउंट्स के लिए आप अप्रेंटिसशिप में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास कॉमर्स में डिग्री होनी चाहिए। इसके बाद में आप असिस्टेंट ह्यूमन रिसोर्स में अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो बैचलर डिग्री होनी चाहिए आपके पास में, या तो बीए हो या फिर बीबीए हो। अब जो सिलेक्शन का क्राइटेरिया फ्रेंड्स वो आगे आएगा। अभी आप ये देखें कि किस ट्रेड में किसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। सेक्रेटरीट असिस्टेंट के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आईटीआई होनी चाहिए आपके पास, स्टेनोग्राफी या तो इंग्लिश में या फिर आपके पास में सेक्रेटरीट प्रैक्टिस में। इसके बाद में कोपा, कोपा वाले आईटीआई कोपा में हो, सिविल ड्राफ्टमैन, ये ड्राफ्टमैन सिविल में ही आपके पास में आईटीआई होनी चाहिए। इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए इलेक्ट्रीशियन में आईटीआई होनी चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक्स मशीनिस्ट के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स मशीनिस्ट में आईटीआई होनी चाहिए। फिटर के लिए फिटर में आईटीआई होनी चाहिए। अगर आप इंस्ट्रूमेंट मशीन, मशीन में आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आईटीआई इंस्ट्रूमेंट मशीन में। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है information and communication technology system maintenance, इसमें आपके पास में आईटीआई होनी चाहिए information and communication technology maintenance system में। आप लेबोरेटरी असिस्टेंट यानी कि केमिकल प्लांट लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो बीएससी होनी चाहिए आपके पास में, पीसीबी यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायो या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री math के साथ में आपकी बीएससी होनी चाहिए।
नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर लाइब्रेरियन असिस्टेंट। तो लाइब्रेरियन असिस्टेंट के लिए आपके पास में आईटीआई होनी चाहिए लाइब्रेरियन साइंस में। इसके बाद मशीनिस्ट की बात करते हैं तो मशीनिस्ट के लिए आईटीआई होनी चाहिए मशीनिस्ट में। यहाँ पर मैकेनिक मोटर व्हीकल, तो आईटीआई मैकेनिकल मोटर व्हीकल में होनी चाहिए। यहाँ पर है मैकेनिक डीजल, उसके लिए आईटीआई मैकेनिक डीजल में होनी चाहिए। Refrigerator and air conditioning mechanic, इसके लिए ITI refrigerator and air conditioner mechanic trade में होनी चाहिए। प्लम्बर के लिए आईटीआई प्लम्बर में चाहिए। सर्वेयर के लिए आईटीआई सर्वेयर में होनी चाहिए। वेल्डर में पास आउट होनी चाहिए आपके पास में ट्रेड ऑफ वेल्डर, आप उसमें इलेक्ट्रिक के भी हो सकते हैं और गैस के भी हो सकते हैं, यानी कि दोनों में अगर आपके पास में आईटीआई है तो आप वेल्डर में अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अब यहाँ पर बात करते हैं अपन। अब देखिए यहाँ पर जो पोस्ट नंबर 20 से लेकर जो 25 तक दी गई है, ये दी गई है थ्री ईयर डिप्लोमा के लिए। थ्री ईयर डिप्लोमा यानी कि सिविल में अगर आप करना चाहते हैं तो सिविल में डिप्लोमा होना चाहिए। कंप्यूटर साइंस में अप्लाई करना चाहते हैं तो थ्री ईयर का क्या होना चाहिए आपके पास, कंप्यूटर में डिप्लोमा होना चाहिए। इलेक्ट्रिकल में इलेक्ट्रिकल के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स में इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, और इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन में इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन के लिए, और यहाँ पर मैकेनिकल है तो आपके पास मैकेनिकल में क्या होना चाहिए, डिप्लोमा होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ से देखेंगे आप सीरियल नंबर वन टू नाइनटीन है, ये आपके लिए ट्रेड apprentice आईटीआई या फिर ग्रेजुएट्स के लिए है। और जो यहाँ पर जो सीरियल नंबर 20 से 25 तक दी गई है ये टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप के लिए है, जो कि डिप्लोमा कैंडिडेट्स के लिए मैंने आपको पहले ही बता दिया है। दूसरी बात देखिए, यहाँ पर जो लोग डिस्टेंस एजुकेशन से अपने क्वालिफिकेशन या फिर पार्ट टाइम से अपनी क्वालिफिकेशन कंप्लीट कर रखी है वो लोग इसमें अप्लाई नहीं कर सकते, यानी कि ये सारी जो क्वालिफिकेशन आपकी रेगुलर मोड में होनी चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग, यानी कि जो अप्रेंटिसशिप आपको कराई जाएगी उसके समय कितना रहेगा। टोटल यहाँ पर 12 मंथ है सभी डिसिप्लिन्स के लिए, किसको छोड़कर केवल लाइब्रेरी असिस्टेंट के लिए यहाँ पर कितने दिन की होगी, सिक्स मंथ की, यानी कि बाकी सभी के लिए कितनी होगी, वन ईयर की होने वाली है, और लाइब्रेरी असिस्टेंट के लिए केवल सिक्स मंथ की होने वाली है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर स्थायी फंड। आप लोग सभी जानते होंगे कि अप्रेंटिसशिप जब भी अपन करते हैं तो गवर्नमेंट अपने को कुछ क्या देती है, स्थायी फंड, यानी कि आपको कुछ एक मिनिमम अमाउंट देगी जो सैलरी, यानी कि यहाँ पर मंथली स्थायी फंड मिलेगा आपको जो एक्ट में 1961 में लिखा हुआ है। टीएडीए आपको यहाँ पर अलग से नहीं मिलने वाला है और ना ही आपको कोई यहाँ पर ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी मिलने वाली है, यानी कि आपको ऑफिस से और घर तक लाने ले जाने के लिए कोई भी व्हीकल फैसिलिटी नहीं मिलने वाली है, केवल आपको एक फिक्स स्थायी फंड मिलने वाला है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आती है सिलेक्शन की, यानी कि सिलेक्शन यहाँ पर किस बेस पे होगा, यानी कि एग्जाम होगा या फिर परसेंट बेस पे करवाएंगे। तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं आपका जो सिलेक्शन होगा वह basis of marks obtain in merit drawn, यानी कि आपने जितने भी मार्क्स आपके जिस क्वालिफिकेशन यहाँ पर जो मांगी गई है उस क्वालिफिकेशन में आपने कितने परसेंट मार्क्स आपने अचीव किए हैं उसके हिसाब से यहाँ पर आपको सिलेक्शन होने वाला है। तो यानी कि परसेंट बेस के हिसाब से आपका सिलेक्शन यहाँ पर होगा।
आगे यहाँ पर इसके बारे में कुछ और यहाँ पर ब्रीफ डिस्क्रिप्शन है, यानी कि आप जो भी अपनी मेल आईडी वगैरह मोबाइल नंबर काम में लेंगे उसको आपको चालू रखना है। इस तरह की कॉमन चीजें हैं जो आपको ध्यान रखना है, यानी कि जब भी आपका शॉर्ट लिस्ट होंगे आप इसके लिए तो आपको मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी से आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। क्लियर? ये चीज यहाँ पर पॉइंट मैंने आपको पहले बता दिया कि पार्ट टाइम और डिस्टेंस से जिन लोगों ने अपनी एजुकेशन पूरी कर रखी है वो लोग इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। अब कुछ लोगों का बहुत का ये भी कंफ्यूजन है कि सर अभी रिजल्ट नहीं आया, क्या हम लोग अप्लाई कर सकते हैं? तो फ्रेंड्स आप जिनका रिजल्ट वेटिंग में है वो लोग इसमें अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि ये टोटल परसेंट बेस के हिसाब से कैलकुलेट किया जाएगा। जैसे आप लोगों ने फॉर्म फिल किया उसके बाद आपने जितने परसेंट आपने टोटल मार्क्स अचीव किए हैं उसके हिसाब से आपको क्या किया जाएगा, यहाँ पर शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। तो ये अपीयरिंग वाले कैंडिडेट्स के लिए बिल्कुल भी नहीं है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर requirement before filling online application form. अगर आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने जा रहे हैं तो उससे पहले आपको क्या-क्या चीज होनी चाहिए उस चीज को यहाँ पे देखिए। यानी कि आपको अप्लाई करने से, अप्लाई आप करेंगे तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। किसके ऊपर, आप सभी लोग जानते होंगे अप्रेंटिसशिप इंडिया डॉट ओ आर जी। यहाँ से आपको एक आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिलता है जब भी आप अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई करते हैं, एक ए से स्टार्ट होने वाला आपको एक नंबर मिलता है। इस पोर्टल पर अगर आप अप्लाई करेंगे तो वो नंबर आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। जब भी आप फॉर्म फिल करेंगे, जब भी यानी कि वो एक कॉमन नंबर होता है, जो भी लोग अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं उसके लिए अप्रेंटिसशिप पोर्टल से कॉमन नंबर जनरेट किया जाता है ए करके, और वो नंबर आपको होगा जब आप इस पोर्टल के ऊपर आप अप्लाई करेंगे ongc के, तब आपको वो नंबर यहाँ पर डालना होगा। आप वहां पर रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप O N G C apprenticeship dot O N G C dot co dot in इस वेबसाइट पर जाकर आप पर्टिकुलर इस पे अप्लाई कर सकते हैं। हाउ टू अप्लाई यहाँ पर वापस से वो डेट दी हुई है कि कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हैं, जिसका अपन पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट यहाँ पर है joining and verification of documents. देखिए यहाँ पर the documents, the verification of the original document shall be done prior of joining specific date. यानी कि आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो आपको एक स्पेसिफिक डेट दी जाएगी, उस दिन आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। The list of the documents and original documents to be verification shall be intimate to the selection candidates. यानी कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं ये चीज भी जो लोग सेलेक्टेड होंगे उन लोगों को इंटीमेट यानी कि आगे सूचना दे दी जाएगी। Joining of the candidate specify work centre shall be occur as soon the pandemic of the COVID nineteen situation improve. यानी कि आपको इसमें ज्वाइनिंग कब दी जाएगी, जैसे ही आपका कोविड नाइनटीन की जो कंडीशन है वो इंप्रूव होगी तुरंत आपको इसमें ज्वाइनिंग दे दी जाएगी।
और आपको ये जो इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कब आपका ज्वाइनिंग करवाएंगे ये लोग, ये सारी ईमेल और एसएमएस के थ्रू आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। ये सारी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। अभी जो भी टेंटेटिव डेट है आप लोग देख रहे होंगे कि जो एप्लीकेशन है वो उनतीस जुलाई से स्टार्ट हुए हैं, जो मैं अपने बता चुके हैं, और उनतीस जुलाई को सुबह ग्यारह बजे से ही फॉर्म चालू हो चुके हैं। लास्ट डेट है वो सत्रह अगस्त है यहाँ पर शाम के छह बजे तक। इसके बाद में आपके पास में रिजल्ट और जो अपना जो रिजल्ट ये लोग बताएंगे वो आपको चौबीस अगस्त को बताएंगे कि किसका सिलेक्शन हुआ और किसका सिलेक्शन इसमें नहीं हुआ। नेक्स्ट है रिसीव कंफर्मेशन फ्रॉम कैंडिडेट्स, यानी कि जो लोग, ऐसे होता है कि अपना सिलेक्शन तो हो गया पर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इसको ज्वाइन नहीं करना चाहते, यानी कि जो कैंडिडेट्स यहाँ पे रेस्पॉन्स देंगे अपना कि मैं इस सीट को ज्वाइन करना चाहता हूँ कि नहीं करना चाहता हूँ, वो लोग चौबीस अगस्त से लेकर एक सितंबर तक अपना रेस्पॉन्स दे सकते हैं। यानी कि होता ना कई बार कि मैंने अप्लाई किया और मेरे को देहरादून, जैसे मैंने देहरादून के लिए अप्लाई किया और मुझे देहरादून मिल गया, परंतु मेरा अब विचार चेंज हो गया कि मैं देहरादून नहीं जाना चाहता, तो मैं कंफर्मेशन में अपनी सीट को क्या कर दूंगा, यहाँ पर रिजेक्ट कर दूंगा, तो वो सीट किसी दूसरे बंदे को अलॉट हो जाएगी। तो ये यहाँ पर टेंटेटिव डेट्स हैं इसकी। क्लियर है, आप यहाँ से देख सकते हैं। अगर आप देहरादून सेंटर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो देहरादून में भी आपको किस किस डिस्ट्रिक्ट की, यानी कि कहाँ कहाँ पर आपको जॉब दी जा सकती है। जैसे अगर किसी ने जोधपुर के अप्लाई किया तो जोधपुर का जो स्टेट है वो राजस्थान लगता है, और इसमें जो इनके जो क्रॉसपंडिंग डिस्ट्रिक्ट है जहां पर ये ongc वर्क करती है वो जोधपुर और जैसलमेर में वर्क करती है। क्योंकि ऐसे होता है कि ऐसे नहीं जोधपुर में वर्क करती है तो आपको प्रॉपर जोधपुर सिटी में ही आपको वर्क करने के लिए दिया जाएगा, ऐसा नहीं है। नजदीकी जो भी सिटी होती है उसमें आपको वर्क करने के लिए दिया जा सकता है, तो उसकी लिस्ट आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। अगर आप लोग अहमदाबाद से अप्लाई करते हैं तो अहमदाबाद आपको ध्यान होना चाहिए गुजरात में पड़ता है, और यहाँ पर जो वर्किंग स्टेशन है इन लोगों के वो अहमदाबाद, गांधीनगर, खेड़ा और मेहसाणा है। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं फ्रेंड्स कि आप कहाँ से अप्लाई कर रहे हैं और कहाँ पर आपका वर्किंग प्लेस होने वाला है। Candidate is considered to belong to the operational area if she is resident of फिर has obtained an essential qualification from the above mentioned state and district. ठीक है, वहां से आप देख सकते हैं। तो ये यहाँ पर ये सारी चीजें इसके बारे में जो भी यहाँ पर लिखा हुआ है वो मैंने आपको डिस्क्राइब किया। अगर आपको लगता है कि ये अच्छा है, मैंने जो भी डिस्क्रिप्शन आपको दिया है, तो आप इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, और आपके कोई भी कंफ्यूजन या आपको कुछ इन्फॉर्मेशन लेनी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं आपको जल्दी से जल्दी रिप्लाई दे पाऊंगा। Thank you friends.